बच्चों, इस वीडियो में हम Kaksha 10 गणित मनोहर रे अध्याय 8 trikonmiti के बारे में अध्ययन करेंगे, जिसमें प्रश्नावली 8 ए के प्रश्नों को हम देखेंगे। प्रश्न संख्या हमारा 12 तक हम पीछे के लेक्चर में देख चुके हैं। अब इसमें हम प्रश्न संख्या 13 से प्रश्नों को देखेंगे। प्रश्न संख्या 13 दिया है, यदि साइन थीटा बराबर एक बटा करणी में दो तो शेष 5 त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात कीजिए। इसके लिए सबसे पहले हम आएंगे, एक त्रिभुज बनाएंगे। ये हमारा त्रिभुज हो जाएगा। ये थीटा दिया है तो मान लीजिए ये कोण हमारा थीटा हो गया। तो यहाँ हम आएंगे ए, बी और सी, ये हमारे तीन बिंदु हो गए। अब हल में तो हमारा दे दिया है साइन थीटा। साइन थीटा बराबर है एक बटा करणी में दो बराबर होगा, साइन थीटा बराबर होता है लंब बटा कर्ण। तो थीटा के सामने की भुजा लंब होती है, 90 के सामने का कर्ण होगा, बाकी एक भुजा जो बचेगी वो आधार बनेगा। तो लंब का मान मिला 1, आधार का मान निकालना है, कर्ण का मान करणी में 2 है। आधार माने ए बी स्क्वायर। अगर हम बात करें ए बी स्क्वायर तो ये कर्ण का स्क्वायर माने करणी में 2 का स्क्वायर और माइनस लंब का स्क्वायर माने 1 का स्क्वायर, तो ये बनेगा 2 माइनस एक, एक आएगा। और ए बी अगर हम वर्गमूल निकालेंगे तो 1 का वर्गमूल 1 हो जाएगा। तो ये मान भी हमें 1 मिल गया। अब हमें चाहिए कास थीटा, तो कास थीटा बराबर होता है आधार बटे कर्ण। तो आधार यहाँ हमें मिल जाएगा 1 बटे कर्ण माने करणी में 2। अगला है टैन थीटा, तो टैन थीटा बराबर होता है लंब बटा आधार। तो यहाँ बन जाएगा लंब का मान 1 और आधार का मान भी 1, यानी हमारा आंसर आया 1। अगला आ जाएंगे काट थीटा, तो काट थीटा टैन का उल्टा होता है, तो यानी वन अपान टेन, और ये बन जाएगा एक बटा एक, यानी ये भी हमारा 1 मिल जाएगा। अगला हो जाएगा हमारा सेक थीटा, तो सेक थीटा बराबर होता है कास का उल्टा वन अपान कास थीटा, या हम कह सकते हैं कर्ण बटे आधार। तो ये कास थीटा का एक बटा करणी में 2 है, तो करणी में 2 बटे एक बराबर करणी में 2। अगला जाएंगे कासेक थीटा, तो कॉसेक थीटा बराबर हो जाएगा साइन का उल्टा यानी करणी में दो बटा एक, ये भी आ जाएगा करणी में दो। तो ये सब हमारे आंसर बन जाएंगे आंसर। अगला जाएंगे प्रश्न संख्या चौदह दिया है, यदि सेक थीटा बराबर करणी पाँच तो शेष पाँच त्रिकोणमिति अनुपात ज्ञात कीजिए। यहाँ भी आएंगे हल, तो सबसे पहला काम है हम सेक थीटा बराबर दिया है करणी में पाँच, तो बराबर लिख देंगे करणी में पाँच बटे एक, और सेक माने कास का उल्टा, कास थीटा बराबर होता है आधार बटे कर्ण, तो यहाँ हो जाएगा कर्ण बटे आधार, सॉरी ये केवल कर्ण रहेगा। अब यहाँ आएंगे एक समकोण त्रिभुज बनाएंगे जिसमें ये कोण थीटा हो गया, ए बी और सी, तो कर्ण का मान मिला करणी में पाँच और आधार का मान मिला एक। हमें लंब ज्ञात करना है, यानी ये आधार है क्योंकि कोण के सामने की भुजा लंब होती है, तो ये लंब है और ये हमारा कर्ण है। अब आएंगे हमें चाहिए लंब का मान, तो बी सी स्क्वायर बराबर होगा कर्ण का स्क्वायर माने ए सी स्क्वायर और माइनस आधार का स्क्वायर यानी ए बी स्क्वायर। तो करणी में पाँच का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर, तो ये बनेगा पाँच माइनस एक चार, चार का वर्गमूल दो आएगा, तो बी सी बराबर हमें मिल गया दो, तो लंब दो हमें मिल गया। अब हमें चाहिए साइन थीटा, तो लंब बटा कर्ण होता है, तो लंब का मान मिला दो और कर्ण का मान मिला करणी में पाँच, तो दो बटा करणी में पाँच यही हमारा आंसर हो गया। कॉस थीटा ये होता है आधार बटे कर्ण, या हम सेक थीटा का उल्टा कर सकते हैं, आधार एक है और बटे कर्ण माने करणी में पाँच, ये दूसरा आंसर हो गया। अगला आएंगे तो टेन थीटा बराबर हो जाएगा लंब बटा आधार, तो लंब का मान हमें क्या मिला दो मिला, आधार का मान एक मिला, तो हमारा आंसर आया दो। अगला जाएंगे काट थीटा, तो ये होता है आधार बटे लंब, तो आधार बटे लंब में हमें क्या मिल जाएगा, आधार का मान दे दिया है एक और लंब का मान है हमारा दो, तो हमारा आंसर मिला एक बटा दो।
अब अगला हम निकालेंगे सेक थीटा तो दिया ही है कासेक थीटा, तो हमें मिल जाएगा यहाँ कासेक थीटा। तो कासेक माने साइन का उल्टा अर्थात कर्ण बटे हमारा बन जाएगा लंब। तो कर्ण का मान हमें मिला है करणी में पाँच और लंब का मान हमें मिल गया है दो, तो हमारा आंसर बन जाएगा करणी में पाँच बटे दो। तो ये सभी हमारे आंसर हो जाएंगे। अगला आ जाएंगे प्रश्न संख्या पंद्रह। तो दिया है यदि कासेक थीटा बराबर है दो बटे करणी में तीन तो शेष पाँच त्रिकोणमितीय अनुपात ज्ञात कीजिए। यहाँ भी आएंगे हम हल। हल में पहला काम है हमारा कासेक थीटा ये बराबर दो बटा करणी में तीन दिया है, तो कासेक का मतलब हो गया साइन का उल्टा, लंब बटा कर्ण होता है तो ये बन जाएगा कर्ण बटा लंब। तो यहाँ से हम एक त्रिभुज बनाएंगे जिसमें हम ये थीटा मान लेंगे, ए हो गया, बी हो गया, ये सी हो गया। थीटा के सामने की भुजा लंब होगी और ये आधार होगा और ऊपर हमारा नब्बे के सामने है इसलिए ये कर्ण बन जाएगा। कर्ण का मान दो है और लंब का मान करणी में तीन है, तो हम निकालेंगे आधार। आधार माने ए बी स्क्वायर ये बराबर हो जाएगा कर्ण का स्क्वायर माने ए सी स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर माने बी सी स्क्वायर। तो ए सी स्क्वायर का मान हमें मिल जाएगा दो का स्क्वायर और माइनस करणी में तीन का स्क्वायर, दो दूनी चार माइनस तीन एक आएगा और एक का वर्गमूल अगर हम निकालेंगे तो भी एक आएगा। यहाँ इसका मान एक मिल गया। अब आगे आएंगे तो हमें मिलेगा क्या, साइन थीटा। तो ये बन जाएगा हमारा लंब बटा कर्ण। तो लंब का मान हमें मिला क्या, करणी में तीन और कर्ण का मान मिला दो, एक आंसर ये बन जाएगा। अगला है कास थीटा, आधार बटा कर्ण, आधार बटा कर्ण। तो आधार का मान हमें एक मिला, कर्ण का मान दो मिला। अगला जाएंगे तो टेन थीटा, तो ये बराबर होता है लंब बटा आधार। तो लंब का मान हमें मिल जाएगा करणी में तीन और आधार का मान एक मिल जाएगा, तो हमारा आंसर करणी में तीन बटा एक। काट थीटा ये हो जाएगा यानी आधार बटा लंब, आधार बटा लंब शांति।
चाउर माई दिहन कोटा वाला है लिया डाले जाने सिटकी
तो आधार का मान हमें एक मिलेगा, लंब का मान करणी में तीन मिल जाएगा।
अगला हो गया हमारा सेक थीटा, ये बराबर हो जाएगा यानी कास का उल्टा कर्ण बटा आधार बन जाएगा। तो कर्ण का मान हमें मिला दो और आधार का मान मिला एक, तो हमारा आंसर बन गया दो। ये सभी हमारे आंसर बन जाएंगे। Thanks for watching. इस तरह की और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।